दोस्तों जैहीन वंजमात्रम 22 संशकर्म का Commonwealth Games जो बर्मिंगम में हो रहा है भारत का तीश्रा दिन बहुत शांदार रहा और इसमें भारत ने तीन पदक दीते पहला पदक संटेश सर्गर ने 55 किलो ग्राम भारवर्ग में सिल्बर मेडल जीता और उसके कुछी छणवाद गोल्ड मेडल जीता और अपने 58 किलोग्राम भारवर में मेरा बाइचानु ने 2018 के Commonwealth Games में जो गोल्ड कोस्ट में हो थे उसमें पिए उन्हों ने गोल्ड मेडल जीता था और 2014 के जो ग्रासगों में Commonwealth Games में थे उन्होंने इसमें सिल्बर जीता था और हाली में खतम होई टोक् कारणावा करने वाली दूसरी भारतों लखे आ रही हैं दोस्तों जैहिंद बंदे मात्रम मैं सुनिल कुमार यादो सभी खेल पेर्वियों का अभिवादन करता हूं और बाच्वें Commonwealth खेल बर्मिंगम इंग्लेंड में सुरू हो चुके हैं और अब तक भारत ने इन खेलों और चेर्मी ने दो रज़त पतक जीते हैं जिसमें से एक विद्यारानी ने जीता है और एक जो है पूर संकेश सरकत ने जीता है एक कांस पतक जीता है जो गुरु राजा पुजारी ने जीता है दोस्तों हम सभी भारत वासियों की दुआएं इन भारती खिलाडियों के अचिन्त सिवली ने कामनवलत खेलों में भारत के लिए एक बार फिर गोल्ड मेडल जीता और उन्होंने 170 किलोग्राम भार उठाया और टोटल 313 किलोग्राम भार उठा कर भारती दल में जोस पैदा किया। उनकी लिफ्ट बहुती सांदार थी और उन्होंने ये वेट उठा कर भारत को एक और गोल्ड मेडल दिला दिया। अब तक जो भी पदक आये वो वेट लिफ्टिंग से पदक आये। दोस्तों वेट लिफ्टिंग में आज दिन का और हमारे कॉमन मेडल खेलों का दूसरा गोल्ड मेडल जेर्मी ने दिलाया और उन्होंने चोटल होने के बावजूर वेट उठा कर भारत को एक और गोल्ड मेडल जीता था और अब जेर्मी अब 55 किलो भार कटेक्रिजर में भारत की विद्यारानी इसके पहले भारत की विद्यारानी इसके पहले भारत की विद्यारानी इसके पहले मेरा वाई चानू ने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता था और आज हुए मुकाबले में भारत की विद्यारानी ने भारत के लिए एक अटेम्ट को पुरा नहीं गरपाएं लेकिन रज़त पदक के लिए जो मुकाबला हुआ उसमें उन्होंने बड़ी आसानी से अपना वेट उठाया और भारत के लिए दूसरा रज़त पदक जीता है